आज हम अब के साथ कड़ी की रेस्पी शेयर करेंगे और जो बहुत ही शांदार बनती है आप घर में बनाईएगा और देखिएगा कितनी खुश्जाइका और बहतरीन तयार होती है तो अब हम आते हैं इसके इंग्रिडेंट्स के तरफ सबसे पहले हमने इसके लिए डेड़ पो दही लिया है और इसके साथ साथ हमने चार चम्मच टी स्पून बेसन लिया है एक छोटी सी प्याज लेकर उसके साथ हमने एक दो लसन पीस लिया है आधा आधी प्याज लिया है इसको हमने ब्लैंड कर लिया है इसके साथ हमने दो च टकरेब एक चम्मश्य और धनीया भी हमें तक रिहेस्नंट सब्सक्राइ। मसक्कोर्स और स것도 पार कोज़ग एक शम्मश्य जानए। छामिल कर दिया। मैंदे करें प्याद धाते कर लाने जयत은। मिर्ची और नमक अच्छा इसके बाद हम थोड़ा सा इसको मिक्स करेंगे हेंड पीटर ले लें आप ब्लेंडर में कर लें या किसी चम्मज से कर लें जिससे आपको सबूल हो ताकि धही बिल्कुल मिक्स हो जाए इसमें थोड़ा सा पानी जालते जाएंगे ताकि ये अच्छी चरा मिक्स हो जाए इसके बाद हम इसके अंदर बेशन शामिल करेंगे बेशन शामिल करके इसको हम मिक्स करेंगे इसको ये चार चममज लें लिये ताकि ये थोड़ा इसी महशान में डालने से आप कर लग舞 किशा एप तर ली जये जाए जिब हैभी तर शुरू मिक्स करना है कि बाब जाए जो कियाया कि श्रू टेज में यू इसके बाद पthen आ जैसे मैं बता रही है इस तरीके से इसमें धुकन धुकिएगा जो थोड़ा सा खुलावा रहे और इसके अंदर अब हम पानी भी शामिल कर देंगे यह हमारा मकमर तयार है मतेरिया अब हम इसको ढग देंगे और इसके उबाल आने का इज़ार करेंगे कि यह बॉइल हो जाए जब बॉइल हो जाएगा तो में फ्लेम लो कर दोगी जो पकॉड़ा डालेंगे पकॉड़ा बनाने के लिए जो हमने सामान लिया है वह आपको बता रहे है सबसे पहले हमने एक पौड़े करीब बेसन लिया है इसमें में वल पिंच यानी एक चुटकी बेकिंग सोड़ा ड फीट लेंगे और इसके साथ सासाथ हम इसमेन नमक भी शामिल करेंगे अब हम इसको फेटके अच्छी अच्छी तरह से फेटने के बार मैं इसमें एक चुट्की वन पिंच कलर डालती हूँ फूट कलर ताके थोड़ा इसमें कलर इसका अच्छा बन जाता है यानि बिल्कुर सुफैज से पकॉड़े नहीं बनते बलके काफे पुश्रम बनते हैं यह लग डालके आर इसको मिक्स क साबक गोल मिर्चे लिए इसके साथ मैंने कड़ी लिज लिए यानि कड़ी पता इन तमाब चीजों के साथ हम भागार पर रहें जितने ज्यादा कड़िया पकाएंगे इतनी फुश्बू और जायका इसमें बढ़ेगा इसके साथ साथ हम जो बेसन मन फेटा था अब हम पक पकोर्णों को मुकंमल तरने के बाद पानी में डिपकिया थाके यह फोड़े साथ हो जायके पानी में से निकालके हमने इसको रख लिए आए आप भी सीधा आपिए ठाही के तर चाही के रिचाने के बाद भागार करेंगे और अब इसके बढ़ने डाल दालें बार गगार रिल्योगी औो बन बिशो आफ पली मैं झाल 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 झाल